Video को स्लाइड में सम्मिलित करना। प्रेजेंटेशन में डाले गए Video दर्शकों की दिलचस्पी बनाए रखने में मदद करते हैं। हम जानकारी को वर्चुअल यानी आभासी ढंग से भी पेश कर सकते हैं। MS PowerPoint presentation इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए हम वीडियोस आसानी से अपने पावरपॉइंट प्रेजेंटेशन में शामिल कर सकते हैं और इससे हमारा प्रेजेंटेशन आसान और प्रभावी हो जाता है। अब हम MS PowerPoint software में Video डालने की प्रक्रिया समझेंगे। हम वन्य प्राणियों के जीवन पर एक प्रेजेंटेशन तैयार करेंगे और इसमें एक Video डालेंगे ताकि दिखा सकें कि जंगल में जानवर कैसे रहते हैं। सबसे पहले हम अपनी टाइटल स्लाइड में जाकर अपने प्रेजेंटेशन को एक शीर्षक देंगे। ये शीर्षक है वन्य जीवन। इसके बाद प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड टाइटल एंड कंटेंट को इंसर्ट करें ताकि वन्य जीवन का परिचय देने वाली जानकारी शामिल हो सके। इस स्लाइड के टाइटल बॉक्स में अबाउट वाइल्ड लाइफ इस तरह का शीर्षक दें। छोटे बॉक्स के नीचे बॉक्स में जंगली जानवरों के जीवन से संबंधित जानकारी टाइप करें। ये जानकारी दर्शाने के बाद वन्य प्राणी जंगल में किस तरह से अपना जीवन जीते हैं, इसका Video इंसर्ट करने के लिए एक और टाइटल एंड कंटेंट इस नई स्लाइड को प्रेजेंटेशन में शामिल करें और इस स्लाइड को an example of wild life इस तरह का शीर्षक दें। और इस स्लाइड में Video इंसर्ट करने के लिए हम इंसर्ट टैब में मीडिया क्लिप्स ग्रुप पर जाएँगे और मूवी कमांड का चयन करेंगे। इस कमांड पर क्लिक करते ही हमें दो विकल्प दिखेंगे। एक, स्लाइड में Video डालने के लिए पहली कमांड है मूवी फ्रॉम फ़ाइल। इस कमांड की मदद से हम अपने कंप्यूटर में संग्रहित Video हमारे प्रेजेंटेशन में डाल सकते हैं। तो यहाँ हम इंसर्ट करेंगे अपने कंप्यूटर में संग्रहित वाइल्ड लाइफ नाम का Video. मूवी फ्रॉम फ़ाइल इस कमांड पर क्लिक करने के बाद इंसर्ट मूवी नाम का डायलॉग बॉक्स खुलेगा। इस डायलॉग बॉक्स से Video का फोल्डर ओपन करें, जिसमें वाइल्ड लाइफ ये Video लाइब्रेरी में Video इस फोल्डर में सैंपल Video नाम के फोल्डर में है। इस फोल्डर से वाइल्ड लाइफ Video चुनें और इंसर्ट बटन पर क्लिक करें।
स्लाइड में Video शामिल हो जाएगा। इन सारी प्रक्रियाओं के दौरान रिबन में ऑप्शंस टैब का उपयोग किया जा सकता है। अब हम ये देखेंगे कि कैसे इस टैब में मौजूद कुछ आवश्यक कमांड्स हाल ही में बताई गई प्रतिक्रियाओं को पूरा करने में हमारी मदद करते हैं। प्रेजेंटेशन के दौरान Video चलाने का तरीका तय करने के लिए ऑप्शंस इस टैब के मूवी ऑप्शंस ग्रुप में प्ले मूवी कमांड मौजूद है। Video को चलाने के लिए इस कमांड में तीन तरह के विकल्प मौजूद हैं। एक, play movie. Play movie command में पहला विकल्प है ऑटोमेटिकली। यदि Video के लिए हम ये विकल्प चुनते हैं तो प्रेजेंटेशन में Video वाली स्लाइड सामने आते ही Video खुद ब खुद चलना शुरू हो जाएगा। Video चलाना शुरू करने के लिए स्लाइड पर क्लिक करना ज़रूरी नहीं होगा। दो, प्ले मूवी कमांड में दूसरा विकल्प है व्हेन क्लिक्ड। यदि हम इस विकल्प का चयन करते हैं तो प्रेजेंटेशन में Video तभी चलेगा जब Video वाली स्लाइड पर माउस से क्लिक किया जाएगा। मूवी ऑप्शंस ग्रुप में अगला विकल्प है प्ले फुल स्क्रीन। अपनी स्लाइड में इंसर्ट किया गया Video प्रेजेंटेशन में पूरी स्क्रीन पर दिखाने के लिए इस कमांड का उपयोग होता है। ये विकल्प नहीं चुनेंगे तो स्क्रीन पर Video उसी आकार में दिखेगा जिस आकार में ये प्रेजेंटेशन बनाते वक्त स्लाइड में डाला गया था।